नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा जड़ी बूटी का पौधा लेकर आया हूँ, जिसके फायदे जानकर आप खुश हो जाओगे। और अगर यह पौधा आपके घर के आसपास दिखेगा तो आप इसका उपयोग करेंगे और अपनी बीमारियों से निजात पाएंगे, यानी छुटकारा पाएंगे। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, हमारे पूर्वजों का यह उपहार है और ईश्वर का दिया हुआ वरदान है। बस हम अनजान हैं इनके गुण धर्म से, इसके फायदे से। तो हाँ दोस्तों, इस पौधे का नाम है तिनपतिया या फिर कहें चंगेरी। इसके तीन तीन पत्तों का एक एक समूह होता है, इसलिए इसे तीन पतिया नाम दिया गया है। और इसके फूल पीले पीले चमकते हुए, इसलिए इसे चांगेरी नाम दिया गया है। दोस्तों, यह पौधा या जड़ी बूटी जमीन में काफी दूर तक फैलता है और बहुत ही नाजुक मुलायम इसके डंठल होते हैं। पत्ते तो बहुत ही कोमल कोमल होते हैं। पत्तों का स्वाद खाने में खट्टा होता है। इसमें फूल भी लगते हैं और फली लंबे लंबे पतले पतले दो इंच से लेकर तीन इंच तक होते हैं। वह फली जब सूख जाते हैं तो उसके अंदर बीज भी निकलते हैं। बहुत बारीक बारीक बीज होता है, खसखस के दानों के बराबर। दोस्तों, यह पौधा भी छोटा मोटा बेलनुमा है। यह भारत के हर राज्य में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यह पौधा या जड़ी बूटी अक्सर नमी भूमि में होता है, जहां पानी का अंश अधिक हो। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों, आप इस पौधे को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में जानें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, अगर कोई कम भूख लगने की बीमारी से जूझता हो, भूख नहीं लगता हो, कुछ खाता नहीं हो, तो उनके लिए यह बहुत ही अच्छा जड़ी बूटी है भूख बढ़ाने के लिए। इसके आठ दस पत्तों को तोड़कर पानी में धोकर साफ करके और सेंधा नमक मिलाकर एक मज़ेदार चटनी बना लीजिए करीबन 20 ग्राम तक, और उस चटनी को दिन में दो या तीन बार आप सेवन कीजिए, आपका भूख बढ़ने लगेगा। इतना फायदेमंद है यह तीन पतिया यानी चांगेरी हमारे शरीर के लिए, भूख बढ़ाने के लिए। इस जड़ी बूटी को बच्चा हो या फिर हो जवान या फिर हो बूढ़ा, हर उम्र के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्वाद भी इसका काफ़ी मज़ेदार होता है, खाने में खट्टा होता है।
दोस्तों, पुराने जमाने में पेटों के समस्त बीमारी पे हमारे नानी दादी इस तीन पतिया की चटनी बनाकर चटाते थे, खिलाते थे, जिससे पेट के बहुत सारे बीमारी दूर हो जाते हैं। अब बीमारी पेट के कौन कौन थे, वो भी आप जान लीजिए। तो दोस्तों, जैसे पेटों में एसिडिटी, गैस का बनना, अपचन, अतिसार, जैसे कुछ भी खाते, जैसे कुछ भी खाते ही पेटों में दर्द होने लगना, मरोड़ मारना तो इस तरह से पेट के बहुत सारे तकलीफ़ को या दूर करता है अकेला या जड़ी बूटी जो आप देख रहे हैं। दोस्तों, अक्सर आप सभी लोग जानते होंगे कि पेट ही हर बीमारी का जड़ है और यह जड़ी बूटी या पौधा पेट की बीमारी को ही नष्ट करता है। इसलिए हमारे शरीर में और भी कई बीमारी इसके सेवन से नष्ट हो जाते हैं। अब जैसे किसी को बवासीर का बीमारी है तो वह भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। इसके पत्तों का इस्तेमाल करीबन 30 से 40 एमएल तक जूस निकाल कर करना है। किडनी लीवर के सूजन भी आप इसके पत्तों का रस निकाल कर सेवन कर सकते हैं 20 से 25 एमएल तक। तो दोस्तों, अल्सर रोग हो या मुँह के अंदर बदबू आता हो तो आप उसमें भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दांतों से खून मवाद निकलता हो तो इसके पत्तों को प्रतिदिन चबाइए, चबाकर थूक दीजिए तो उससे दांतों की समस्त बीमारी दूर होने लगते हैं। दोस्तों, अगर कोई कफ से परेशान है तो इस तीन पतिया यानी चांगेरी के पत्तों को पीसकर उसका रस निकालकर आग में गरमाकर चाय के जैसे धीरे धीरे पीने से कफ साफ होने का काम करता है, कफ साफ होने लगता है। दोस्तों, इस जड़ी बूटी के सेवन से यानी इसके रस पीने से हर प्रकार के नशा उतरने लगता है। अगर कोई नशेड़ा है जो कि हर प्रकार का नशा करता है और अधिक नशा करने की वजह से बेहोश हो जाता है तो उसके लिए भी यह बहुत ही फायदेमंद है। इसके पत्तों का रस करीबन 50 एमएल तक पिला देने से नशा उतरने लगता है। और अगर इस पत्ते को सुखाकर पाउडर बनाकर आप रख लीजिए, पाँच ग्राम पाउडर सुबह शाम खिलाइए तो हर प्रकार का नशा छूटने भी लगता है। यानी नशा छुड़ाने के लिए यह बहुत ही अच्छा जड़ी बूटी माना जाता है। दोस्तों, इसके पत्तों में विटामिन सी की मात्रा अत्यधिक पाया जाता है, जिसके लिए यह त्वचा के लिए भी बहुत फायदेमंद है। अगर चेहरे में फोड़े फुंसी हैं, दाने हैं, पिंपल्स हैं, तो आप इसके पत्तों की चटनी में फिटकरी मिलाकर चेहरे पर मसाज कीजिए, लेप कीजिए और 10 से 15 मिनट तक छोड़ दीजिए। फिर ठंडे पानी से चेहरे को साफ कर लीजिए। यह उपाय करीबन एक महीना कीजिए, चेहरे में होने वाले दाग धब्बे और फोड़े फुंसी ठीक हो जाएँगे। इतना फायदेमंद है यह जड़ी बूटी।
दोस्तों, इस जड़ी बूटी की तासीर ठंडा है, इसलिए अगर किसी को पेशाब में तकलीफ़ है, जलन है, चिलकन है तो वह रोगी भी इसके पत्तों का इस्तेमाल कर सकता है 20 से 25 एमएल तक, सुबह खाली पेट। आप इसे मठा छाछ के साथ डालकर भी पी सकते हैं, दही के साथ भी मिलाकर खा सकते हैं। दोस्तों, इस तीन पतिया चांगेरी के रस निकालकर बालों के जड़ मसाज करने से बाल का जड़ मज़बूत होता है। अगर किसी बीमारी के कारण आपका बाल झड़ रहा है तो आप इसके पत्तों का रस मसाज कीजिए बाल के जड़ों में तो बाल का जड़ मज़बूत होगा, झड़ना रुक जाएगा। दोस्तों, अगर किसी के पैरों में जलन होता है तो पैरों के जलन को भी ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छा जड़ी बूटी है। करीबन एक या दो मुट्ठा इस जड़ी बूटी के पत्तों को आप तोड़ लीजिए और एक दो मुट्ठा आप मेहंदी के पत्ता, दोनों पत्तों को सिल में पत्थर में पीस कर उसका लेप बनाकर जहां आपके पैरों में तालू में जलन होता है वहां पर लेप कीजिए, छोप दीजिए तो कुछ ही मिनटों में पैरों की जलन दूर हो जाएगा इसके लेप से। तो दोस्तों, इस तरह से इसके फायदे किसी अमृत से कम नहीं। इसके बारे में जितना भी बताया जाए कम लगता है। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.